दोस्तों मोटोरोला रिसेंटली बहुत ही बढ़िया काम कर रहा है, मतलब बहुत ही कम बजट के अंदर मोटोरोला बढ़िया बढ़िया मोबाइल मार्केट में लॉन्च कर रहा है। बजट तो कम हो रहा है इस मोबाइल का, लेकिन उसमें फीचर स्पेसिफिकेशन आपको भर भर के मिल रहा है। तो रिसेंटली मार्केट में लॉन्च हो चुका है motorola G thirty four five G mobile. इस मोबाइल में आपको बहुत ही अच्छा क्वालिटी का एक डिस्प्ले मिलेगा, 50 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा और मोबाइल का बजट दस ग्यारह हज़ार से स्टार्टिंग है, लेकिन 5G का सपोर्ट भी आपको मिल जाएगा और भी बहुत सारा फीचर स्पेसिफिकेशन मिल जाएगा आपको इस मोबाइल में। तो इस मोबाइल में आपको क्या क्या फीचर स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेगा, मोबाइल का प्राइस क्या है, मोबाइल कैसा होगा आपके लिए, ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखिए। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। नमस्ते दोस्तों, मैं आनंद और आप देख रहे हो anand tech world. अभी तक इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दो। तो दोस्तों चलते हैं इस मोबाइल के डिस्प्ले की तरफ, जान लेते हैं इस फोन में हमें डिस्प्ले क्या देखने को मिल रहा है। तो इस मोबाइल में हमें मिल रहा है 6.5 inch H D plus I P S punch hole display. Mobile में हमें जो डिस्प्ले मिल रहा है उसका स्क्रीन रिफ्रेश रेट हमें मिलेगा 120 हर्ट्ज और इसमें हमें 240 हर्ट्ज टच सैंपलिंग रेट देखने को मिल जाएगा और इस डिस्प्ले का पीक ब्राइटनेस हमें मिलेगा 500 निट्स। तो बजट के हिसाब से देखा जाए तो इस फोन में हमें जो डिस्प्ले मिल रहा है उसका स्क्रीन रिफ्रेश रेट हमें बहुत ही बढ़िया देखने को मिल रहा है। मतलब इस मोबाइल के साथ आप कोई गेम खेलोगे या मोबाइल को यूज करोगे तो आपका डिस्प्ले बहुत ही स्मूथ काम करेगा, इसके वजह से आपका यूजर एक्सपीरियंस भी बहुत ही बढ़िया रहेगा इस मोबाइल के साथ। और विजिबिलिटी का बात करें तो इंडोर के साथ साथ आउटडोर में भी आपका विजिबिलिटी ठीक ठाक ही रहेगा, वीडियो व्यूइंग एक्सपीरियंस भी ठीक ठाक ही रहेगा इस मोबाइल का, यही हम बोल सकते हैं। हेवी सनलाइट में थोड़ा बहुत आपको दिक्कत आ सकता है। मोबाइल का लुक्स के तरफ देखा जाए तो लुक्स वाइज ये मोबाइल देखने में एकदम ही इतना सस्ता मोबाइल नहीं लग रहा है, एक प्रीमियम मिड रेंज मोबाइल लग रहा है। आपको ये मोबाइल देखने में कैसा लग रहा है जरूर मुझे कमेंट करके बताइए। ये मोबाइल इतना सस्ते में लॉन्च होने के बाद भी इस फोन में हमें I P fifty two splash proof design देखने को मिल रहा है। इस मोबाइल का वजन है 180 ग्राम और इसका थिकनेस है 8 मिलीमीटर। इस फोन में हमें एकदम लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन एंड्रॉइड 14 मिल रहा है स्टॉक एंड्रॉइड के साथ, मतलब एकदम नीट एंड क्लीन यूआई आपको मिलेगा इस मोबाइल में। इसके वजह से आपका यूजर एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहेगा। कोई प्रीलोडेड ब्लॉटवेयर, एडवेयर, मैलवेयर नहीं देखने को मिलेगा आपको इस मोबाइल में, इसके वजह से आपका यूजर एक्सपीरियंस अच्छा रहेगा इस मोबाइल के साथ। चलते हैं दोस्तों इस मोबाइल का बैटरी की तरफ, जान लेते हैं इस फोन में हमें बैटरी क्या देखने को मिल रहा है। तो इस मोबाइल में हमें मिल रहा है 5000 एम एच का Li polymer battery 18 watt fast charging support के साथ। मोबाइल में हमें जो चार्जिंग कनेक्टर मिल रहा है वो है यूएसबी टाइप सी और इसके साथ हमें इस फोन में 3.5 mm हेडफोन पोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों इस मोबाइल का बॉक्स के साथ भी हमें 18 वाट चार्जर फ्री मिलेगा। ये मुझे पर्सनली बहुत ही बढ़िया लगा क्योंकि अभी ज्यादातर मोबाइल में हमें चार्जर ही नहीं मिलता है, लेकिन इतना कम बजट में मोबाइल लॉन्च होने के बाद भी मोटोरोला हमें चार्जर प्रोवाइड कर रहा है, ये मुझे पर्सनली अच्छा लगा। और इस फ़ोन का साउंड क्वालिटी का बात करें तो साउंड क्वालिटी भी हमें ठीक ठाक मिल रहा है इस फ़ोन में, मतलब इस फ़ोन में हमें मिल रहा है डुअल स्पीकर डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ। चलते हैं अभी दोस्तों इस मोबाइल का सिक्योरिटी की तरफ। सिक्योरिटी की तरफ देखा जाए तो इस फोन में हमें मिल रहा है साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक का फैसिलिटी। ये मोबाइल अभी मार्केट में तीन कलर वेरिएंट के साथ लॉन्च हुआ है, आइस ब्लू, चारकोल ब्लैक और ओशन ग्रीन जो वेगन लेदर डिजाइन के साथ आ रहा है। तो आपको कौन सा कलर वेरिएंट सबसे ज्यादा पसंद में आ रहा है जरूर मुझे कमेंट करके बताइए। मुझे पर्सनली यहाँ पे वेगन लेदर डिजाइन सबसे ज्यादा अच्छा लग रहा है। अभी चलते हैं दोस्तों इस मोबाइल का कैमरे की तरफ, जान लेते हैं इस फोन में हमें कैमरा क्या देखने को मिल रहा है। तो इस मोबाइल में हमें मिल रहा है रेयर साइड में 50 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा, प्राइमरी जो लेंस है वो है 50 मेगापिक्सल का जिसका एपर्चर है f1.8 और इसके बाद हमें एक यूजलेस 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस देखने को मिल जाएगा। और इस मोबाइल का फ्रंट में हमें मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा जिसका एपर्चर है f2.4। दोस्तों इस मोबाइल का रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा दोनों के साथ ही आप फुल एचडी में वीडियो शूट कर पाओगे 30 फ्रेम पर सेकेंड में। तो यहाँ पे बजट के हिसाब से देखा जाए तो इस फोन में आपको कैमरा बहुत ही अच्छा मिल रहा है, यही हम बोल सकते हैं। खासकर इस मोबाइल का जो बजट है उस बजट के अंदर इस मोबाइल में जो सेल्फी कैमरा प्रोवाइड किया गया है वो बहुत ही अच्छा है। मतलब इत-, इतना कम बजट के अंदर हमें इतना बढ़िया सेल्फी कैमरा नहीं मिलता है जो इस मोबाइल में हमें मिल रहा है। और दोस्तों इस मोबाइल का रियर कैमरा भी हमें ठीक ठाक ही मिल रहा है, खाली OIS का सपोर्ट हो जाता तो और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो सकता था यह मोबाइल। लेकिन बजट देखना पड़ेगा, बजट तो उतना ज़्यादा नहीं है। जिस बजट के अंदर मोबाइल लॉन्च हुआ है उस बजट के हिसाब से इसमें हमें कैमरा ठीक ठाक ही मिल रहा है, यही हम बोल सकते हैं। चलते हैं दोस्तों अभी इस मोबाइल का कनेक्टिविटी की तरफ। कनेक्टिविटी की तरफ देखा जाए तो इस फोन में हमें मिल रहा है 5G, Wi-Fi 5 dual band, Bluetooth 5.1 और डुअल 4G VoLTE। अभी जान लेते हैं दोस्तों इस मोबाइल का परफॉर्मेंस कैसा है, मतलब इसमें हमें प्रोसेसर क्या देखने को मिल रहा है। तो इस मोबाइल में हमें मिल रहा है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 प्रोसेसर, एक 6 nm octa core processor है जिसका मैक्सिमम क्लॉक स्पीड है 2.2 गीगाहर्ट्ज और इसमें हमें एड्रीनो 619 GPU देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस मोबाइल का परफॉर्मेंस के बारे में बात किया जाए तो इस फोन से आप आराम से अच्छा गेम खेल पाओगे, मल्टीटास्किंग कर पाओगे, ऑल ओवर इस मोबाइल का परफॉर्मेंस आपको बढ़िया देखने को मिलेगा। बजट के हिसाब से देखा जाए तो परफॉर्मेंस आपको ठीक ठाक ही मिल रहा है इस फोन में। अगर हेवी गेमिंग करना जाओगे या हेवी मल्टीटास्किंग करने जाओगे तब थोड़ा बहुत आपको दिक्कत आ सकता है, लेकिन मोबाइल का जो बजट है उस बजट के हिसाब से इस फोन में आपको परफॉर्मेंस ठीक ठाक ही मिल रहा है। ये मोबाइल अभी मार्केट में दो स्टोरेज और रैम वेरिएंट के साथ लॉन्च हुआ है। इसमें हमें मिल रहा है four G B RAM, one twenty eight G B internal storage और eight G B RAM, one twenty eight G B internal storage. इस फोन में जो रैम का टेक्नोलॉजी यूज किया गया है वो है L P D D R four X और इसमें हमें U F S two point two storage type देखने को मिल जाएगा। इसके साथ दोस्तों इस मोबाइल में हमें हाइब्रिड सिम कार्ड स्लॉट मिलेगा, मतलब एक साथ दो सिम या एक सिम और एक मेमोरी कार्ड आप आराम से सेट कर पाओगे इस फोन में। तो सब कुछ तो हम जान ले इस मोबाइल के बारे में, आप ही जान लेते हैं इस फोन का प्राइस क्या है। तो इस मोबाइल का four G B RAM, one twenty eight G B internal storage variant का इंडिया में ऑफिशियली प्राइस है 10,999 रुपीज़ और इस मोबाइल का eight G B RAM, one twenty eight G B internal storage variant का प्राइस है 11,999 रुपीज़। तो ये मोबाइल आपको कैसा लगा जरूर मुझे कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगा, बाय।